नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान आंदोलन, किसानों के बाद अब पंजाब के कर्मचारी भी दिल्ली कूच को तैयार। कर्नाटक में बस हड़ताल दूसरे दिन भी जारी। डूटा ने उठाई एड हॉक शिक्षकों को अस्थायी करने की मांग। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट। देश में रिकॉर्ड एक लाख छब्बीस हजार नए मामले, छह सौ पचासी मरीजों की मौत। विवादित कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का आंदोलन आज 133वें दिन भी जारी है। ये किसान विपरीत प-, परिस्थितियों के बाद भी डटे हुए हैं, लेकिन किसानों के सामने अब बड़ी समस्या यह है कि उनकी फसलें खेतों में तैयार हैं। दूसरी तरफ सरकार आंदोलनकारी किसानों की मांगें माननी तो दूर, उनसे बातचीत भी नहीं कर रही है। देश भर में कोरोना महामारी फिर से फैल रही है, जिसके बाद किसानों को एक चिंता यह भी है कि कहीं सरकार महामारी को अवसर बनाकर उनके आंदोलन को कुचलने की कोशिश न करे। संयुक्त किसान मोर्चा में शामिल किसान संगठनों ने दिल्ली के किसान मोर्चे को मजबूत बनाने के लिए तैयारी की है। डेमोक्रेटिक मुलाजिम फेडरेशन और पंजाब सब ऑर्डिनेट सर्विस फेडरेशन के बैनर तले पंजाब के हजारों कर्मचारियों ने समर्थन देते हुए 11 अप्रैल को दिल्ली रवाना होने की तैयारी शुरू कर दी है। नेताओं ने कहा कि आंदोलन को किसी भी तरह कमजोर नहीं होने दिया जाएगा। Bharatiye Kisan Union के नेता Rakesh Tikait ने बुधवार को कहा कि सरकार को किसान आंदोलन के साथ उस तरह का बर्ताव नहीं करना चाहिए जैसा कि पिछले साल दिल्ली के शाहीन बाग में विरोध प्रदर्शन के दौरान किया गया था। टिकैत ने यह भी कहा कि प्रदर्शनकारी घर तभी लौटेंगे जब नए कृषि कानून वापस ले लिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि आंदोलनरत किसान कोविड नाइन्टीन के सभी नियमों का पालन करेंगे और जरूरत पड़ने पर 2023 तक आंदोलन जारी रहेगा। कर्नाटक में वेतन संबंधी मुद्दों को लेकर सड़क परिवहन निगम के चालकों और परिचालकों की अनिश्चितकालीन हड़ताल पर है। सरकार कर्मचारियों को हड़ताल पर जाने पर कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दे रही है। इसके बाद भी कर्मचारी अपनी मांगों पर अड़िग हैं। कर्मचारी काफी लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन सरकार ने उनकी मांगें पूरी नहीं की तो अब वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इससे राज्य में परिवहन का संकट पैदा हो गया है, जिसके मद्देनजर राज्य सरकार के अनुरोध पर रेलवे ने यात्रियों की सुविधा के लिए बृहस्पतिवार को विशेष ट्रेनें शुरू कर दी, लेकिन इसके बाद भी लोगों को आने जाने में समस्या हो रही है। कर्नाटक के मुख्य सचिव के अनुरोध पर रेलवे बोर्ड ने राज्य में विभिन्न गंतव्यों के लिए बृहस्पतिवार से 14 अप्रैल तक विशेष ट्रेनें चलाने की अनुमति दी है।
दक्षिण पश्चिमी रेलवे ने बृहस्पतिवार को हुबली से यशवंतपुर के लिए 16 डिब्बों वाली एक विशेष ट्रेन चलाने का फैसला किया है। शुक्रवार और शनिवार को नौ नौ विशेष ट्रेनें चलाई जाएंगी। दिल्ली विश्वविद्यालय शिक्षक संघ यानी डूटा ने डीयू के एड हॉक यानी कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे शिक्षकों को अस्थायी करने की मांग के साथ हड़ताल की। न्यूज़ क्लिक ने डूटा के अध्यक्ष राजीव रे सहित हड़ताल कर रहे शिक्षकों से बातचीत की। आइए देखते हैं यह ग्राउंड रिपोर्ट।
आज दिल्ली यूनिवर्सिटी के एडहॉक टीचर्स मंडी हाउस पे गैदर हुए हैं, एक प्रोटेस्ट हम कर रहे हैं, एक रैली निकालेंगे, क्योंकि ये हमारे लाइवलीहुड का इश्यू है, ये हमारे रोजगार का इश्यू है। आ, आने वाला जो नया सेशन है जो जुलाई अगस्त में शुरू होगा, उसमें हमारे पूरे मतलब असेसमेंट्स यही हमें बता रहे हैं कि एक बड़ा हिस्सा एडहॉक टीचर्स का आ, नौकरी उनके हाथ से निकाल छीन ली जाएगी।
ट्वेंटी ट्वेंटी मार्च में कोविड की वजह से लॉकडाउन शुरू हुआ तो इस मूवमेंट को हमें सस्पेंड करना पड़ा। आज हम देख रहे हैं कि हमारे बजाय इस इन डिमांड्स को सरकार सोचती और देखती और आगे चलती, वो एनईपी लाकर हमसे हमारे क्लासरूम ही छीन लेना चाहती है। इसलिए सड़कों पे उतरना पड़ रहा है क्योंकि टीचर्स को ये डर है कि अगले सेशन तक हो सकता है कि इनमें से बहुत सारे साथियों की नौकरियां ही ना बचें।
ये लंबे सालों से, 10 साल से, 12 साल से पढ़ा रहे हैं, तो इनकी एलिजिबिलिटी है, ये इंटरव्यू कमेटी फेस करके आए हैं और इतने साल हो गए हैं, 10-10 साल, 12-12 साल। तो इनको, जैसे अभी आपने सुना होगा, अ, अ, मध्य प्रदेश का केस था या हिमाचल प्रदेश का केस है और उत्तराखंड से भी सुनने को आता है, तो वहां पे, अ, अ, वन टाइम एब्जॉर्प्शन हुआ है, अ, अ, कर्मचारियों का, शिक्षकों का भी। तो उस स्थिति में यहां भी इतनी बड़ी तादाद है, तो इनको एक वन टाइम एब्जॉर्प्शन कर देना चाहिए।
जो मेरे कुछ कलीग्स हैं, जैसे एडहॉक पे वो पढ़ा रहे हैं, अगर वो एडहॉक पे पढ़ा रहे हैं तो उनको एक ठीक ठाक बैंक, मतलब आप 12 साल एक जगह एडहॉक पे पढ़ा रहे हैं और आपका फिर भी कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, तो ऐसी अवस्था में कल को उनको होम लोन लेना होता है, कुछ इस तरह की अपनी प्रोग्रेस, अपनी ग्रोथ के लिए कुछ करना होता है, बच्चों की एजुकेशन के लिए उनको जाना है, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है कि वो खर्चा करने के लिए उनको कोई अच्छा बैंक लोन भी नहीं देगा। जो सरकारी बैंक है वो तो कहते हैं कि आपका परमानेंट, उन लोगों को लोन की फैसिलिटी नहीं मिलती है। तो इस तरह की जो चीजें ना, इससे उनके जीवन के ऊपर बहुत, जीवन स्तर के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है।
तो हमारी एक ही डिमांड है कि सरकार से कि हम लोग भी उतने ही क्वालिफाइड हैं जितने बाकी परमानेंट टीचर्स जो हमारे सीनियर टीचर्स कॉलेजेस में पढ़ा रहे हैं। तो हम अगर उतनी क्वालिफिकेशन रखते हैं और इतने वर्षों से पढ़ा रहे हैं तो आप हमें एक परमानेंट जॉब देके हमारे ओवरऑल करियर को सिक्योर कीजिए और जो एजुकेशन सिस्टम है उसको एक मजबूती प्रदान करें।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 8 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज दूसरे दिन भी कोरोना के रिकॉर्ड 1,26,789 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 685 मरीजों की मौत हुई है। महाराष्ट्र में हालात बेकाबू होते जा रहे हैं। महाराष्ट्र में आज फिर से रिकॉर्ड 59,907 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 322 मरीजों की मौत हुई है।
साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित उनसठ हजार दो सौ अंठावन मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में छाछठ हजार आठ सौ छियालीस मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में अब कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ उनतीस लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ चौहत्तर हो गई है, जिनमें से एक लाख छाछठ हजार आठ सौ बासठ लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में रिकवरी रेट घटकर इक्यानवे दशमलव छः छः फीसदी यानी कुल मरीजों में से अब तक एक करोड़ अट्ठारह लाख इक्यावन हजार तीन सौ तिरानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर सात दशमलव शून्य चार फीसदी यानी नौ लाख दस हजार तीन सौ उन्नीस हो गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।